हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो लेक्चर में staphylococcus aureus की pathogenesis के बारे में बात करेंगे कि staphylococcus aureus कौन सी डिजीज़ प्रोड्यूस करता है, कौन-कौन सी डिजीज़ में ये इन्वॉल्व होता है, उस पर हम इस वीडियो लेक्चर में बात करेंगे। आ, तो इससे पहले के वीडियो लेक्चर में हम स्टेफाइलोकोकस जो टॉक्सिन और एंजाइम्स प्रोड्यूस करता है उसके बारे में बात कर चुके हैं, जनरल इंट्रोडक्शन हम कवर कर चुके हैं। तो आज pathogenesis देखते हैं। तो staphylococcus aureus mainly pyogenic infection के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है और पायोजेनिक इन्फेक्शन हम उस इन्फेक्शन को कहते हैं या ऐसे इन्फेक्शन को कहते हैं जिसमें पस की फॉर्मेशन होती है। और इस स्टेफाइलोकोकस के डिजीज़ प्रोडक्शन के लिए, जैसे मैंने पहले भी बताया, कोगुलेज एंजाइम और इसके जो टॉक्सिन हैं वो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं और एक्स्ट्रा विरुलेंसी बैक्टीरिया को प्रोवाइड करते हैं। तो मैंने पहले भी बताया था आपको, विरुलेंसी किसी भी बैक्टीरिया की डिग्री ऑफ पैथोजेनेसिटी को डिनोट करता है, तो इसमें कोगुलेज का बहुत बड़ा रोल है। जनरली जो staphylococcus aureus जो लीजन प्रोड्यूस करता है, जैसे मैंने पहले बताया, उसमें पस फॉर्म होता है और ये पस क्रीम, क्रीमी कलर्ड का, क्रीमी पस होता है, क्रीमी कलर्ड होता है। तो generally they form thick creamy pus in a lesion. तो अब इसके थोड़े क्लासिफिकेशन की बात करते हैं। तो staphylococcus aureus जो डिजीज़ प्रोड्यूस करता है उसको हमने कुछ कैटेगरीज में क्लासिफाइड किया हुआ है, जैसे cutaneous infection, deep infection, food poisoning, nosocomial infection, skin exfoliative disease और टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम। तो क्यूटेनियस इन्फेक्शन बेसिकली हम जब स्किन और स्किन के सरफेस की बात करते हैं तो उसे हम क्यूटेनियस इन्फेक्शन कहते हैं। डीप इन्फेक्शन मतलब स्किन के नीचे सबक्यूटेनियस टिश्यू में जब हम इन्फेक्शन देखते हैं तो उसे डीप इन्फेक्शन कहते हैं। food poisoning आपको पता है, food poisoning में हमारा इंटेस्टाइन इन्वॉल्व होता है। nosocomial infection उसे हम कहते हैं जब कोई इन्फेक्शन हॉस्पिटल के एनवायरनमेंट से किसी पेशेंट में ट्रांसमिट होता है तो उसे हम nosocomial infection कहते हैं। स्किन एक्सफोलिएटिव डिजीज़ में स्किन में होने वाली जो भी लीजन है वो आते हैं। और टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम, इसमें मैंने आपको इससे पहले के वीडियो लेक्चर में बताया था, एक टॉक्सिन है जो टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम मेनली ये इन्फेंट में देखा जाता है। तो ये टॉक्सिन की वजह से, स्टेफाइलोकोकल टॉक्सिन की वजह से ये प्रोड्यूस होता है। तो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम इसके क्यूटेनियस इन्फेक्शन की बात करते हैं तो क्यूटेनियस इन्फेक्शन में जो सुपरफिशियल जो इन्फेक्शन है इसका, इसमें हम बात करते हैं पस्ट्यूल्स, बॉइल्स, कार्बनकल्स और एब्सेस। तो पस्ट्यूल्स, पस्ट्यूल जैसे नाम में ही है इसके पस्ट्यूल्स, तो पस्ट्यूल मीन्स होता है ऐसे ब्लिस्टर जिसमें पस फिल होता है, जिसके अंदर पस होता है, और ये मेनली स्किन के सरफेस पे अपीयर होते हैं। तो एपिडर्मिस पे ऐसे ब्लिस्टर जिसमें पस की फॉर्मेशन होती है, जिसके अंदर पस प्रेजेंट होता है, उन्हें हम पस्ट्यूल्स कहते हैं। अब बात करते हैं बॉइल्स की। तो बॉइल्स क्या होता है, ये पेनफुल और ये भी पस फिल्ड लीजन होते हैं और ये बेसिकली स्किन पे ही प्रेजेंट होते हैं। और इनका एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर है बॉइल्स का, ये स्टार्ट होते हैं एक या एक से ज़्यादा हेयर फॉलिकल को इन्फेक्ट करने के बाद बॉइल्स स्टार्ट होते हैं। Number third carbuncles. Carbuncles क्या होते हैं, अगर एक बॉयल का क्लस्टर हो जाए, cluster of boil is called carbuncles. तो बॉइल्स के क्लस्टर को हम क्या कहेंगे, कार्बनकल्स कहेंगे। और एब्सेस, एब्सेस क्या है कि पस का कलेक्शन, और पस का कलेक्शन हमारी बॉडी में कहीं भी, ऑलमोस्ट कहीं भी और किसी भी ऑर्गन में हो सकता है। तो पस का कलेक्शन मेनली डर्मिस लेयर में और एनीवेयर इन द बॉडी, उसे हम क्या कहेंगे, एब्सेस कहेंगे। इसके अलावा स्टाइस, स्टाइस क्या होता है, स्टाइस रेड एक पेनफुल लंप होता है और मेनली ये हमारी आईलिड्स के आसपास का इन्फेक्शन है। आईलिड्स के आसपास जो हमारी ग्लैंड्स होती हैं, एक या एक से ज़्यादा ग्लैंड को ये इन्फेक्ट कर सकता है और मेनली आईलिड्स के आसपास देखा जाता है। बहुत पेनफुल ये रेड लंप होता है। नेक्स्ट है इम्पेटिगो। तो इम्पेटिगो, इम्पेटिगो हम आ, उस लीजन को कहेंगे जो दिखने में रेड होगा और मेनली ये लीजन, ऐसे red lesion mainly nose, mouth, hands और फीट इन पे मिलते हैं। तो ऐसे लीजन जो रेडिश होते हैं, पेनफुल होते हैं and near to mouth, nose, hands और फीट प्रेजेंट होते हैं, तो उन्हें हम कहेंगे इम्पेटिगो। नेक्स्ट है पैम्फिगस। पैम्फिगस हम कहते हैं, देखो पैम्फिगस एक ब्लिस्टर है और ये मेनली हमें स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन पे देखने को मिलते हैं, तो उन्हें हम पैम्फिगस कहते हैं। वुंड इन्फेक्शन आपको पता है, वुंड मतलब एक लीजन, घाव, और उसमें जो भी इन्फेक्शन होता है उसे हम वुंड इन्फेक्शन कहते हैं। बर्न इन्फेक्शन मतलब एक बर्न के बाद आ, जो बर्न से प्रोड्यूस लीजन है उनमें जो भी इन्फेक्शन होता है उसे हम बर्न इन्फेक्शन कहेंगे।
तो ये सारी चीज़ें हमारे सुपरफिशियल इन्फेक्शन में आती हैं। इसके अलावा जो भी इसके डीप इन्फेक्शन है, डीप इन्फेक्शन में ऑस्टियोमाइलाइटिस, टॉन्सिलाइटिस, फायरेंजाइटिस, साइनोसाइटिस और न्यूमोनाइटिस है। तो osteomyelitis, itis word actually inflammation को डिनोट करता है। जिस भी वर्ड के सफिक्स में आइटिस हो दैट इज़ इन्फ्लामेशन। तो जैसे ऑस्टियोमाइलाइटिस है तो इन्फ्लामेशन ऑफ बोन, टॉन्सिलाइटिस है तो इन्फ्लामेशन ऑफ टॉन्सिल्स, फारेंजाइटिस है तो इन्फ्लामेशन ऑफ फेरिंग्स, साइनोसाइटिस है तो इन्फ्लामेशन ऑफ साइनस और न्यूमोनाइटिस। और न्यूमोनिया बेसिकली कहाँ का इन्फेक्शन है? लंग्स का, तो inflammation of lungs is called pneumonitis. इसके बाद endocarditis means inflammation of heart. Bacteraemia, bacteraemia वो टर्म है जब हम ये कहते हैं कि बैक्टीरिया की प्रेजेंस ब्लड में है, तो इस टर्म को the presence of bacteria in blood is called bacteraemia. और सेप्टिसीमिया क्या है, जब बैक्टीरिया प्रेजेंट तो ब्लड में है लेकिन आ, इसके साथ साथ प्रेजेंस के साथ साथ ये मल्टीप्लाई भी कर रहा है, तो तब हम उस टर्म को कहते हैं सेप्टिसीमिया। पाइमिया हम उस कंडीशन को कहते हैं जब पस फॉर्मिंग इन पस फॉर्मिंग जो बैक्टीरिया है उसकी प्रेजेंस हो ब्लड में, तो उसे हम कहेंगे पाइमिया। और urinary tract infection means urinary tract का इन्फेक्शन, जैसे जिसमें हम किडनी, यूरेटर, यूरिनरी ब्लैडर को इन्वॉल्व करते हैं, तो इनका इन्फेक्शन, इस इन्फेक्शन को कहते हैं हम यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। इसके अलावा staphylococcus aureus food poisoning में भी इन्वॉल्व होता है। तो बेसिकली food poisoning का जो ट्रांसमिशन है, food poisoning होना कैसे होता है, तो food poisoning किसी भी कंटामिनेटेड फूड मटेरियल को इंजेस्ट करने से होगा। तो इंजेशन ऑफ कंटामिनेटेड फूड के बाद जब हम इंजेस्ट कर लेंगे कंटामिनेटेड फूड को, उसके दो से छः घंटे के बाद हमें food poisoning के food poisoning के सिम्टम देखने को मिलेंगे। और ये जो टॉक्सिन है बेसिकली इस food poisoning के लिए टॉक्सिन इन्वॉल्व होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है। और स्टेफाइलोकोकस एक स्ट्रॉन्ग एंटेरोटॉक्सिन फॉर्म करता है। एंटेरोटॉक्सिन एंटेरोटॉक्सिन का ही काम होता है, देखो एंटेरिक, एंटेरिक मतलब होता है इंटेस्टाइन, जो हमारे इंटेस्टाइन को डिस्टर्ब करे, ऐसा टॉक्सिन जो हमारे इंटेस्टाइन को डिस्टर्ब करे उसे हम कहते हैं एंटेरोटॉक्सिन। तो बैक्टीरिया वहाँ पे प्रेजेंट होना हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर बैक्टीरिया ने अपना टॉक्सिन सीक्रेट किया हुआ है वो खाने पे, तो वो खाना टॉक्सिन से कंटामिनेटेड है, तो वो अगर टॉक्सिन हमारे बॉडी में जाता है through ingestion of contaminated food, तो ये हमारे इंटेस्टाइनल एनवायरनमेंट को क्या करेगा, इफेक्ट करेगा और हमें food poisoning करेगा। तो food poisoning में बेसिकली हमें ये देखने को मिलता है कि डायरिया लाइक सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं।
तो इसे हम food poisoning कहेंगे। अब nosocomial infection, और nosocomial infection को कई नामों से जाना जाता है, जैसे hospital acquired infection, hospital associated infection. तो ये ऐसे इन्फेक्शन है कि पेशेंट की कंप्लेन कुछ और होती है, हॉस्पिटल में एडमिट होने के बाद उसके सराउंडिंग मटेरियल से, सराउंडिंग सरफेस से, या हॉस्पिटल के एनवायरनमेंट से, या हॉस्पिटल स्टाफ से जो उसे इन्फेक्शन होगा उसे हम nosocomial infection कहेंगे। तो नेसेसरी नहीं है कि हमेशा ही nosocomial infection होगा, लेकिन हाँ, जो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज इंडिविजुअल है उनमें ये कंडीशन देखने को मिलती है कि हॉस्पिटल के एनवायरनमेंट से भी उन्हें इन्फेक्शन हो जाता है। तो ऐसे इन्फेक्शन को हम nosocomial infection, hospital associated infection या हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन कहते हैं। तो staphylococcus aureus nosocomial infection में इन्वॉल्व होता है। इसके अलावा स्किन एक्सफोलिएटिव डिजीज़ के लिए भी staphylococcus aureus रिस्पॉन्सिबल है। तो ये किस वजह से होता है, तो मैंने पहले भी इसके टॉक्सिन वाले लेक्चर में बताया था, ये एपिडर्मोलाइटिक टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है जिसकी वजह से स्किन एक्सफोलिएटिव डिजीज़ प्रोड्यूस होती है। और इसका सबसे बढ़िया एग्जांपल है स्काल्डेड स्किन सिंड्रोम या स्टेफाइलोकोकल स्काल्डेड स्किन सिंड्रोम, जिसे मैंने फोर टाइम एस भी कहा था, एस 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 एस। तो ये सिंड्रोम है, ये आ, सबसे अच्छा एग्जांपल है स्किन एक्सफोलिएटिव डिजीज़ का। तो इसके अलावा टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम, ये भी टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम मैंने कहा था, ये भी बैक्टीरिया के टॉक्सिन की वजह से ही, जिसको हम टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम टॉक्सिन कहते हैं, इसकी वजह से टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम हमें देखने को मिलता है। और इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर है जैसे फीवर, हाइपोटेंशन, वॉमिटिंग, डायरिया और स्किन रैश। ये स्टेफाइलोकोकल एब्सेस, ऑस्टियोमाइलाइटिस और पोस्ट सर्जिकल वुंड इन्फेक्शन में ये टॉक्सिन इन्वॉल्व होता है। और ये टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम मेनली ये पोस्ट सर्जिकल वुंड इन्फेक्शन में तो ये बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है कि सर्जरी के बाद जो घाव होता है सर्जरी का, उसमें ये टॉक्सिन फॉर्म होता है और वहाँ पेशेंट को इस तरीके के सिम्टम आते हैं जैसे फीवर, हाइपोटेंशन, वॉमिटिंग, डायरिया और रैश देखने को मिलते हैं। तो इसको हम कहते हैं टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम। इस वीडियो लेक्चर में इतना ही, आगे हम बात करेंगे इसकी लैब डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट पे। Thank you.